इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें Live History India.
अमृतसर का श्री हरमंदिर साहिब गुरुद्वारा सिख धर्म का सबसे महत्वपूर्ण स्थान माना जाता है, जिसके दर्शन के लिए लाखों भक्त दुनिया भर से यहाँ हर साल आते हैं। अमृतसर शहर का सदियों पुराना इतिहास है, जिसके कई अनकहे पहलू हैं। इस शहर की स्थापना सोलहवीं सदी में हुई, जब गुरु रामदास ने यहाँ एक सरोवर बनवाया, जिसका नाम था अमृत सरोवर। उस सरोवर के नाम पर ही इस शहर का नाम पड़ा अमृतसर। न सिर्फ़ अमृतसर, महाराजा रणजीत सिंह द्वारा स्थापित साम्राज्य का एक शक्तिशाली केंद्र था। ये शहर स्वतंत्र संग्राम से जुड़ी कई घटनाओं का भी गवाह रहा है। शहर के किले, हवेलियाँ, बाज़ार और स्मारक आज भी अमृतसर के सुनहरे अतीत की गाथा सुनाते हैं। अमृतसर का इतिहास जानने के लिए हमने बात की अमृतसर निवासी, लेखक और इतिहासकार श्री सुरिंदर कोछड़ से, जो दो दशकों से अमृतसर के इतिहास पर रिसर्च कर रहे हैं। उन्होंने बताई अमृतसर की कहानी।
इस्लाम में जो अहमियत मक्का मदीना की, ईसाइयों में जेरूशलम, हिंदुओं में काशी हरिद्वार की, वही दर्जा जो सिखों में श्री अमृतसर साहब का है। अमृतसर जो शुरू में चक गुरु का चक रामदास, रामदासपुरा, अमृतसर, इन नामों से विख्यात रहा। अमृतसर जो नाम है वो काफ़ी बाद में पड़ता है इसका, और इसके अपने नाम में इसका मीनिंग जो सारा कुछ क्लियर हो जाता है। अमृत मैंने पवित्र जल, सर मैंने सरोवर, पवित्र जल का सरोवर, जो सीधे तौर पर इंडिकेट करता है श्री हरमिंदर साहब के सरोवर को, जिसे अमृत सरोवर भी कहा जाता है। ये सिटी जो अमृतसर है, धार्मिक, आध्यात्मिक, राजनीतिक, सामाजिक, सभ्याचारिक और आर्थिक केंद्र रहा है पूरे पंजाब का। अगर हम अमृतसर के इतिहास को अच्छी तरह से जान लेते हैं, पढ़ लेते हैं, तो पंजाब के इतिहास को समझना उतना ही आसान हो जाता है। जो अगर स्टार्टिंग में इसकी देखें अमृतसर की, अमृतसर बनने से पहले यहाँ पर सिवाय जंगल के और पानी की डाबों के अलावा कुछ भी नहीं था। 1577 में गुरु अमरदास जी को जो मुगल बादशाह अकबर ने लंगर प्रथा से जो प्रसन्न होकर, प्रभावित होकर, जो उस उस वक्त उस, उन्होंने सात सौ अक, अकबरी रुपये दिए गुरु साहब को, उन्हीं से जो 500 जो बीघे ज़मीन थी, जो खरीदी गई जहाँ पर। इसके आसपास जो गाँव थे, सुल्तानविंड था, तुंग था, गुमटाला था, गिलवाली था, ये बहुत बड़े उस वक्त गाँव हुआ करते थे जिनकी ज़मीन पर जो अमृतसर आबाद हुआ। इन गाँवों का इसलिए मैं ज़िक्र कर रहा हूँ कि ये अब एक छोटे से गाँव का रूप ले चुके हैं। हालाँकि अमृतसर बनने से पहले बहुत बड़ी मंडी हुआ करती थी, जहाँ पर जंडियाला गुरु भी है, वो बहुत सारे ऐसे गाँव हैं। स्टार्टिंग में देखें तो जब अमृतसर बन रहा है पंद्रह सौ सतहत्तर में, फिफ्टीन सेवेंटी सेवन में जब इसकी बुनियाद रखी गई, उस वक्त मुगल शासन था। गुरु अर्जन देव जी की शहादत का होना उस वक्त जो जो हालात थे उस वक्त। उसके बाद गुरु काल के छेवीं पातशाह जो हरगोबिंद साहब के दौर में भी मुगलों के हमले होते रहे। उसके बाद भाई मनी सिंह की शहादत होना, अठारह सौ सत्तावन का गदर जिसमें अमृतसर की बहुत बड़ी भूमिका रही, फ्रंट पे रहा। उसके बाद उन्नीस सौ उन्नीस का जलियांवाला बाग का जो नरसंहार था, उसके बाद नाइनटीन सिक्सटी फाइव, सेवेंटी वन की जो जंगें थी और सैंतालीस का जो उन्नीस सौ सैंतालीस में बंटवारा हुआ शहर हिंदुस्तान का, तो सबसे आगे अमृतसर शहर था। कुल मिला के इन सभी घटनाओं को देखें तो बड़े से बड़ा शहर भी इन इन घटनाओं से कर पक्का है कि मैंने बहुत सारी यात्राओं में भी देखा है कि बहुत सारे शहर थे जो बड़े, बहुत बड़े नाम थे, आज छोटे से गाँव बन चुके हैं। पर अमृतसर के ऊपर इतना कुछ होने के बावजूद अमृतसर आज भी खड़ा है। अमृतसर जब गुरु रामदास जी ने जहाँ पर इसकी बुनियाद नहीं रखी थी शहर की, तो जहाँ पर सिर्फ पानी की डाबे और घना जंगल था, उसके अलावा जहाँ पर कुछ भी नहीं था। गुरु रामदास जी ने लोगों को जहाँ पर लाकर बसाया, पट्टी और कसूर जो साथ में बहुत बड़े शहर हुआ करते थे तब, इन दोनों गांवों से और भी बहुत सारे नज़दीकी गांवों से लोगों को लाकर जहाँ पर बसाया। उनके रहने के लिए झोंपड़ियाँ बनाई गई और एक सरोवर का निर्माण किया, जो आज अमृतसर सरोवर, अमृत सरोवर के नाम से जो विश्व में प्रसिद्ध है। उसी वक्त गुरु रामदास जी के निवास के लिए एक पक्का घर भी बनाया गया, जो गुरु के महलों के नाम से आज भी मौजूद है। गुरु रामदास जी के बाद जो टाइम शुरू होता है गुरु अर्जन देव जी का, तो गुरु अर्जन देव जी की सबसे जो बड़ी देन थी जहाँ पर हरमिंदर साहब की रचना की उन्होंने, गुरु ग्रंथ साहब का संपादन जहाँ पर किया गया। गुरु अर्जन देव जी ने जब सिटी को बढ़ा रहे थे, शहर को बढ़ा रहे थे, जहाँ पर बहुत सारे लोग आकर बस रहे थे, उसी वक्त उन्होंने इसका कमर्शियल पक्ष भी साथ में रखा। शहर में जो आज गोल्डन मार्केट, गोल्ड मार्केट के नाम से मशहूर है गुरु बाजार, गुरु साहब के नाम पर ही ये ये मार्केट बनी। उस वक्त ये एक जनरल मार्केट थी जहाँ पर हर सामान मिलता था।
गुरु साहब के टाइम पर गुरु अर्जन देव जी के और भी बहुत सारी कई जहाँ पर जैसे उन्होंने साईं मियाँ मीर के हाथों जब हरमिंदर साहिब की बुनियाद रखी, उसी वक्त एक मस्जिद का भी निर्माण किया गया। अनफॉर्चुनेटली वो जब अमृतसर का नवनिर्माण हुआ काली लहर के दौरान तो वो मस्जिद बच, नहीं बच पाई।
एक तरफ जहाँ अमृतसर का विकास हो रहा था, वहीं दूसरी तरफ ये हमलों का निशानी भी बनने लगा था। सत्रहवीं सदी में मुगलों और अठारहवीं सदी के आरंभिक वर्षों में अफगानों की सेना के हमलों से श्री हरमंदिर साहिब को भी बहुत नुकसान पहुँचा। शहर और मंदिर को बचाने के लिए शहर के चारों तरफ मजबूत दीवारें और किले बनाए गए। ये वही समय था जब पंजाब में छोटी-छोटी स्वतंत्र सिख मिसलें और रियासतें पनपने लगी थीं।
गुरु अर्जन देव जी के जो उनकी शहादत हुई लाहौर में, उसके बाद एक नया दौर शुरू हो गया। अब सिखों के लिए एक बहुत बड़ी एक स्ट्रगल, एक मतलब उन पे लगातार हमले शुरू होने शुरू हो गए। अमृतसर में दो जगह हुई गुरु जो हरगोबिंद साहिब के टाइम पर, उन्होंने उस दोनों जंगों में मुगलों को हराया। पर साथ ही उन्होंने यह भी महसूस किया कि जहाँ पर अमृतसर की सुरक्षा के लिए एक किले का होना बहुत ज़रूरी है। उसी वक्त गुरु साहब ने हरगो जो किला लोहगढ़ है अमृतसर में, आज वो गुरुद्वारा में कन्वर्ट हो चुका है, उस एक किले, मजबूत किले की निर्माण किया और साथ ही उस शहर की सिक्योरिटी के लिए, सुरक्षा के लिए एक दीवार भी बनाई। छवें गुरु हरगोबिंद साहब ने भी वही कमर्शियल पक्ष रखा जो पहले गुरु महाराज ने रखते रहे। उन्होंने जैसे क्योंकि अब शहर लगातार बढ़ रहा था, लगातार लोगों की आबादी बढ़ रही थी यहाँ पर, तो बहुत सारे लोग बाहर से आकर जहाँ पर बस रहे थे। तो छवें गुरु ने इन इस सब भी को देखते हुए, इन सब पक्ष को देखते हुए एक बत्ती हट्टा मार्केट का यहाँ पर निर्माण किया। बत्ती हट्टा मतलब थर्टी टू शॉप्स जो एक साथ जुड़ी हुई थी, एक साथ सटी हुई थी। हर ट्रेड जहाँ पर शुरू की गई अमृतसर में। जहाँ उस दौर में मुगलों के साथ लगातार निरंतर लड़ाइयाँ हो रही थी, साथ में कमर्शियल पक्ष भी गुरु साहब ने रखा। शहर को, मतलब शहर की जो आबादी बढ़ रही थी, लोग बस रहे थे, उस पर किसी तरीके का कोई फर्क नहीं आने दिया। उसके बाद छवें गुरु के कीरतपुर साहब जाने के बाद एक लंबा टाइम दसवें गुरु के बाद जो चलता है, भाई मनी सिंह को जहाँ पर भेजा गया, क्योंकि श्री हरमंदिर साहब के जो प्रबंध थे लगातार बिगड़ते जा रहे थे। संगत कम जाना शुरू कम शुरू हो गई थी क्योंकि मुगलों को डर था, तरह तरह की पाबंदियां लगाई जा रही थी। भाई मनी सिंह के टाइम पर उन्होंने जब जहाँ पर प्रबंध संभाले हरमिंदर साहब के, तो उन्होंने सबसे पहले दिवाली का जोड़ मेला जो जहाँ पर करने की इजाज़त मांगी मुगलिया हुकूमत से। पाँच हज़ार रुपये टैक्स का जो उन्होंने पक्का किया कि पाँच हज़ार रुपया टैक्स वो इस जो मेले, दिवाली मेला है, उसके बाद देंगे। पर उधर से मुगलों ने किसी को भी, किसी सिख को भी दरबार साहिब जाने की आज्ञा नहीं दी। मतलब इस तरीके से चारों ओर घेराबंदी की गई थी कि सिख आ ही नहीं पहुँचे, वहाँ पर पहुँच ही नहीं सके। तो जब कोई चढ़त नहीं हुई, कोई चढ़ावा नहीं चढ़ा तो भाई मनी सिंह जी के लिए इतनी बड़ी रकम जो टैक्स के रूप में मुगलिया हुकूमत को देनी मुश्किल हो गई। उन्हें इसी संबंध में लाहौर तलब किया गया, वहाँ पर उन्हें उनकी शहादत हुई। भाई मनी सिंह के बाद एक लगातार जो टाइम पीरियड था दरबार साहिब के लिए, हरमिंदर साहब के लिए और अमृतसर के लिए, ये बद से बदतर बनता जा रहा था। अफगानियों ने हरमिंदर साहब के ऊपर जो हमला किया, जो मेन श्राइन है, जो हरमिंदर साहिब है मेनली, उस बिल्डिंग को ही जमींदोज कर दिया गया। लगातार दो साल तक वो जो हरमिंदर साहब की इमारत है वो वहाँ पर नहीं रही। अब लगातार मुगलों के हमले हो रहे थे और मेन जो उनका केंद्र था हमलों का वो श्री दरबार साहिब के ऊपर था। कभी वो सरोवर को पलीत कर रहे थे, उसमें मिट्टी डाल रहे थे, कभी उन्होंने हरमिंदर साहब पर ही अटैक कर दिया। तो इन सबको रोकने के लिए एक नया कंसेप्ट था मिसलों का। बारह मिसलें अस्तित्व में आई और इनमें से चार मिसलों का सीधे तौर पर अमृतसर के कंट्रोल के लिए स्थापित की गई कि हरमिंदर साहब को मेन मोटिव था कि हरमिंदर साहब की रक्षा करनी है।
अगले चंद सालों में छोटी छोटी सिख मिसलों के सामने आने के साथ ही अमृतसर में विकास और विस्तार का एक नया दौर शुरू हुआ। मंदिर की सुरक्षा के लिए बंगा अथवा बड़े मकान बनवाए गए। इसी दौरान अमृतसर में कई प्रमुख किले बने।
जब मिसलें आई, मिसलों का पीरियड में बहुत सारी अमृतसर में उन्हीं मिसलों के नाम पर 65 के करीब कटड़े बने। कटड़े माने मिनी सिटीज, जैसे तकरीबन हर बड़े जर्नैल का अपना एक कटड़ा था और कटड़ों के कारण जो सिटी था, amritsar City था, जो पैंसठ हिस्सों में, अलग अलग हिस्सों में बंट गया। वो उन्हीं में से उस उसी दौर में बुंगे भी बने हरमिंदर साहब में, जिनमें दो बुंगे आज भी, रामगढ़िया बुंगा और ब्रह्म बूटा बुंगा आज भी मौजूद है। बुंगे मतलब दरबार साहिब में उस वक्त प्रबंध इतने खराब हो चुके थे कि हरमिंदर साहिब में के अंदर लंगर प्रथा जो सदियों से चली आ रही थी, हरमिंदर साहब में वो काफ़ी कम हो गया था। बुंगों में लंगर प्रथा थी और बुंगों में ही एक बड़ी, बहुत बड़ी बात है उस वक्त जो एजुकेशन भी एक तरफ से हब बन रहा था। बुंगों में जो बच्चों को, जो सिख बच्चे थे, हिंदू बच्चे थे, उनको अलग अलग एजुकेशन दी जा दी जा रही थी वहाँ पर।
कटरों में जैसे मैंने कटरों की बात की तो कटरों में देखें तो जो सिटी था इस, इसमें नए नए हवेलियाँ, किले बहुत कुछ बन रहा था, बाग बन रहे थे नए नए। उसी दौर में किला रामरोनी का बनना, जो अमृतसर का सेकंड किला माना जाता है, पहला लोहगढ़ किला था, सेकंड रामरोनी बना, किला गोबिंदगढ़ बना, गुजर सिंह पंगी जिसका पहला नाम किला गुजर सिंह पंगी था। सिटी के अंदर नमक मंडी में किला पंगिया बना और एक रिहायशी किला जस्सा सिंह आलू वाले का और एक महासिंह का छोटा सा किला। मतलब एक अमृतसर एक जंगी किले में तब्दील हो रहा था। उसके बाद कटरे लगातार बन रहे, अलग अलग मार्केटें बनी, जो आज आज भी आटा मंडी, नमक मंडी, कनक मंडी और पापड़ाला बाजार, बहुत सारी मतलब मार्केटें यहाँ पर अलग से बन गई। हर कटड़े की अपनी एक अलग अलग मार्केट बन गई। अब उसी दौर में क्योंकि एक जहाँ पर एक अहम जो जिक्र करने वाली बात है कि बहुत सारे कटड़ों के मालिकों की जो कटड़ों के जो हुक्मरान थे उनकी आपस में नहीं बनती थी और जिनके उन्होंने उसी दौर में एक दूसरे से संबंध कायम करने के लिए सुरंगें भी बनी और अमृतसर में उसी दौर में करीब फिफ्टी के करीब जो सुरंगें बनी और उनमें से तीन या चार अभी थोड़े कुछ पिछले कुछ सालों में सामने भी आ चुकी हैं। मतलब एक नया शहर बन रहा था, बहुत सारी और भी जो कंस्ट्रक्शन हो रही थी, हवेलियाँ बन रही थी, किले बन रहे थे, बाग बन रहे थे और बाहर से आने वाले जो साधु संत थे उनके लिए बगीचियाँ बन रही थी। तो अमृतसर एक नई दिशा में बहुत आगे बढ़ रहा था।
अमृतसर के सुनहरे युग की शुरुआत महान सिख शासक महाराजा रंजीत सिंह के साथ हुई। रंजीत सिंह ने सिख मिसलों को एक साथ मिलाकर एक साम्राज्य खड़ा कर दिया, जिसका केंद्र पंजाब था। महाराजा रंजीत सिंह ने श्री हरमंदिर साहिब की बाहरी दीवारों, छतों और गुंबदों पर सोने की चादरें चढ़वाने का आदेश दिया था। इसीलिए आज श्री हरमंदिर साहिब को स्वर्ण मंदिर के नाम से जाना जाता है। उन्होंने मंदिर में और भी कई काम करवाए। शहर में उनके बनवाए कई स्मारक हैं, जैसे गोबिंदगढ़ का महान किला, जो आज भी उनकी विरासत की याद दिलाता है।
फरवरी 1802 में महाराजा रंजीत सिंह अमृतसर के ऊपर उनका अधिकार कायम होता है। इसके लिए एक छोटी सी जंग भी हुई, जो गुज्जर सिंह पंगी का किला, जो बाद में रंजीत सिंह ने, महाराजा रंजीत सिंह ने उसका नाम किला गोबिंदगढ़ रखा। उस वक्त पंगी मिसल का अमृतसर पे कब्जा था। पूरे पंजाब पर पंगी जो यहाँ की पंगी मिसल की उन, उनके अलग अलग हिस्सों में पंजाब पर उनका अधिकार कायम था। अमृतसर में जो माई सुखा और उनके बेटे गुरदीप सिंह का उस वक्त कब्जा था। तो एक छोटी सी जंग हुई, क्योंकि रंजीत सिंह, महाराजा रंजीत सिंह का यह था कि अमृतसर में वो किसी तरह का खून खराबा नहीं होना देना चाहते थे।
तो एक संत उस वक्त जब उन्होंने अमृतसर को अधिकार में लिया तो बहुत सारी उन्होंने उस वक्त संधियाँ भी हुई, आलू वाले के साथ भी हुई, कटरा रामगढ़ जो रामगढ़िया थे उनके साथ भी संधि हुई। और उन्होंने पंगी मिसल को भी जो जहाँ पर कायम थी, जिनका अधिकार था, उनको भी उनमें से काफ़ी जगीरें दी, काफ़ी कुछ दिया और नए अहदे कायम किए गए। जैसे मिसर छज्जूमल का जिक्र करते हैं तो मिसर छज्जूमल के और उनके बेटे राजा रुलिया राम को फर्स्ट रेवेन्यू कलेक्टर जहाँ पर बनाया गया। बहुत सारे ऐसे डेजिग्नेशन थे जो मजीठिया फैमिली को, जो संधावालिया परिवार थे, उन सभी को बहुत बड़े डेजिग्नेशन जहाँ पर दिए गए। महाराजा रंजीत सिंह के टाइम पर ना सिर्फ शहर बढ़ा, बहुत सारे ऐसे स्मारक अमृतसर बने और अमृतसर को एक नया रूप मिला। सबसे बड़ी बात जो उस दौर में शुरू होती है वो जो हरमिंदर साहब को सुनहरी कलश, जो सुनहरी उसको रूप देना, गोल्डन रूप देना, जिसके बाद जो हरमिंदर साहब गोल्डन टेम्पल नाम से भी जाना जाने लगा। बहुत बड़ी बात थी हरमिंदर साहब की परिक्रमा में जो संगमरमर लगना वो भी उसी दौर में लगा। महाराजा रंजीत सिंह ने अपनी रिहाइश के लिए जो समर पैलेस रामबाग में जो गार्डन, रामबाग गार्डन है, वहाँ पर जो उन्होंने समर पैलेस बनाया अपनी रिहाइश के लिए। और जब रंजीत सिंह पंजाब अमृतसर में ये कंस्ट्रक्शन वर्क जो चल रहा था, उन्होंने बुंगा सरकार बनाया, बहुत सारी ऐसी जो कंस्ट्रक्शन हो रही थी, उनके सरदार जितने भी थे, चाहे हरि सिंह नलवा थे, चाहे मिस्र बस्ती राम थे, चाहे जमादार खुशहाल सिंह थे, इन लोगों ने भी अमृतसर की जो कंस्ट्रक्शन है, नए नए मॉन्यूमेंट्स, चाहे वो धार्मिक थे, चाहे वो रिहायशी किले थे उनके, चाहे बड़ी हवेलियाँ थी, वो बनाने शुरू किए। और उसी दौर में महाराजा रंजीत सिंह ने अमृतसर की मेनली, क्योंकि मेन कंसेप्ट यही था कि अमृतसर की सुरक्षा सबसे ज़रूरी थी। रंजीत सिंह के टाइम पर अमृतसर को एक प्रॉपर किले का रूप दिया गया। उन्होंने बारह दरवाजे बनाए जो अंग्रेजी दौर में ही ख़त्म कर दिए गए बाद में। और बारह दरवाजों के बाहर एक खाई बनाई गई, जैसे किले का रूप दिया गया अमृतसर को। मतलब एक दरवाज़ा रात को खुला रहता था, बाकी सभी दरवाजे बंद रहते थे। महाराजा रंजीत सिंह ने उस वक्त जो बाग लगवाए, जहाँ पर बहुत सारी उस दौर की हवेलियाँ, खास करके जो जो रंजीत सिंह के टाइम पर बनी, आज भी मौजूद हैं और उनकी एक अलग पहचान है। किला गोबिंदगढ़ उस दौर में बनना एक बहुत बड़ी बात है। एक कच्चा मड फोर्ट था इससे पहले जो पंगी मिसल का। हरी जो महाराजा रंजीत सिंह थे, उन्होंने उसको न सिर्फ किला बनाया, अपना तोशा खाना भी बनाया, जहाँ तक कि जो उनका बेशकीमती कोहिनूर डायमंड था वो इसी किले में रखते रहे। तो एक बड़ी फौज तैयार हुई जहाँ पर उस वक्त की जो प्रबंध है, जो उस वक्त की नहार देखें तो शहर बड़ा अलग सा नज़र आता है। किला गोबिंदगढ़ गोबिंदगढ़ है जो, इसके बाद बहुत बड़ी एक झील हुआ करती थी, तुंग झील, और उससे जो अंग्रेज जाते थे मोस्टली वो किश्ती में बैठ के वहाँ तक पहुँचते थे। और आगे एक और झील जो रामबाग को जाती थी, समर पैलेस को, उसका नाम मोती झील था। तो मतलब शहर की जो झीलें थी उसको काफ़ी संवारा गया।
शहर की सिक्योरिटी के लिए वो चारों ओर दीवार बनाई गई। मतलब अमृतसर में अब अंग्रेज़ों की आमद भी शुरू हो गई। एमरी एडन ने आकर जहाँ पर एक एक नई मार्केट बन रही थी, जो उसने एमरी एडन ने अपनी कंट्री जो बुक लिखी है, उसमें उसने उस अमृतसर के व्यापार का ज़िक्र किया कि अमृतसर उस वक्त जहाँ से जो कश्मीरी शालें थी, जो पश्मीना वगैरह था, वो दूसरे कंट्री को एक्सपोर्ट हो रहा था, भेजा जा रहा था। अमृतसर एक बहुत बड़ी व्यापारिक हब बन चुकी थी और तरह तरह के नए व्यापार चालू हो रहे थे। एक जो अगर कहा जाए तो वो काल अमृतसर का जो काल था, जो उस वक्त का पीरियड था, वो एक सुनहरी पीरियड था, उसके बाद शायद वो नहीं देखना हुआ।
सन अठारह में दूसरे अंग्रेज़ सिख युद्ध में सिख साम्राज्य का पतन हो गया। इसके बाद अंग्रेज़ों ने अमृतसर सहित पंजाब के अधिकतर हिस्सों पर कब्जा कर लिया।
सन अठारह में महाराजा रणजीत सिंह का देहांत होने के बाद जो सिख साम्राज्य था, इतना विशाल साम्राज्य जो रंजीत सिंह ने खड़ा किया, तो आने वाले पाँच सालों में बिल्कुल ख़त्म हो गया। एंग्लो सिख जो वार हुई, दो जंगें हुई, उसके बाद जो पंजाब था मुकम्मल तौर पर अंग्रेज़ों के अधीन आ गया। स्टार्टिंग में जो अंग्रेज़ों ने उस वक्त जब अधिकार कायम करके उन्होंने अपने ढंग से जो सिटी को, जो अमृतसर की खास करके बात करें तो इसकी डेवलपमेंट भी अपने ढंग से उन्होंने शुरू कर दी। जो सिटी सिर्फ चार दीवारी के अंदर बसा हुआ था, अब शहर के बाहर भी नई कॉलोनियाँ बन रही थी, जिसमें जैसे ब्रिटिश लाइन जो नए डेवलपमेंट थी उनकी, उसमें राय बहादुर, खान बहादुर, सरदार बहादुर और ऐसे जो अंग्रेज़ों के जो उनके वो उनको उनके साथ काम कर रहे थे वो लोग जो अधिकारी वहाँ पर रहना शुरू हो गए। नए रेस्टोरेंट बने, वो आज भी कुछ एक की बिल्डिंगें जो वहाँ पर मौजूद हैं। और उसी दौर में देखें तो अठारह सौ सत्तावन की बगावत का दौर शुरू हो गया। तो उसमें चाहे कि अमृतसर की सीधे तौर पर कोई इतनी बड़ी भूमिका नहीं थी, क्योंकि वो जो आंदोलन था पूरे देश में चल रहा था। पर अजनाला वाला एपिसोड ने अमृतसर की एक उस जो अठारह सौ सत्तावन का अध्याय है उसमें एक अलग पहचान दी, एक अलग जगह दी। अठारह सौ सत्तावन में किस तरीके से अंग्रेजों ने, अंग्रेज डीसी जो अमृतसर का फ्रेडरिक हेनरी कूपर था, वो उसने किस तरीके से एक कुएँ के अंदर दो सौ बयासी लोगों को जिंदा और मुर्दा दफन किया। बहुत अमानवीय घटना थी और इससे अंग्रेजों का एक नया क्रूप चेहरा जो लोगों के सामने आ रहा था, क्योंकि लोग अभी पंजाब पर के ऊपर उनका कब्जा भूल नहीं पाए थे और ऊपर से अठारह सौ सत्तावन का जो दौर शुरू हो गया। और इसके बाद जैसे उन्होंने अमृतसर के में पूरे पंजाब में महाराजा रंजीत सिंह के टाइम पर गाय हत्या के ऊपर विरोध था, इसकी मंजूरी नहीं थी किसी को भी, चाहे मुस्लिम हो चाहे किसी कम्युनिटी को हो। अंग्रेजों ने जब अमृतसर पे कब्जा किया, साथ ही दो बुचड़खाने भी शुरू कर दिए।
इन्हीं बुच्चड़खानों जहाँ पर गाँव की हत्या की जाती थी, मांस गली बाजारों में बिकना शुरू हो गया। इसके साथ ही अंग्रेजों ने जो पुराने स्ट्रक्चर थे महाराजा सिंह के टाइम के, उनमें भी दखलंदाजी शुरू हो गई। जैसे दरबार साहिब की परिक्रमा में जहाँ पर बुंगा सरकार हुआ करता था महाराजा रंजीत सिंह का, तो बाद में कंवर नूर निहाल सिंह का बुंगा उसमें बना, उसको उसके में उन्होंने क्लॉक टावर खड़ा कर दिया, जो आज भी हम पुरानी फोटोग्राफ्स देखते हैं, खास करके पार्टीशन के पहले की, तो उसमें रेड टावर नज़र आता है गिरजाघर जैसा। इसी तरह के जो महाराजा रंजीत सिंह की मदर इन लॉ थी रानी सदा कौर, उनकी हवेली को गिराकर वहाँ पर टाउन हॉल बना दिया गया। बहुत सारी ऐसी पुरानी जो बिल्डिंगें किले थे उन्हें बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया। किला महासिंह में वो क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोगों को लिए दे दिया गया। इस तरीके से काफ़ी कुछ जो बहुत बड़े बदलाव हो रहे थे। तो एक और तो अंग्रेज जो अपना जो दबदबा था वो पुरानी बिल्डिंगों को ख़त्म करके दिखा रहे थे, और दूसरा एक पॉजिटिव जो पॉइंट हुआ जहाँ पर बहुत सारी नई बिल्डिंगें, रेलवे स्टेशन वगैरह, हॉस्पिटल, तीन कॉलेज हैं, जैसे खालसा कॉलेज उसी दौर में बना, हिंदू कॉलेज बना, एम ए कॉलेज जो बाद में डी ए कॉलेज जहाँ पर आज मौजूद है। इस तरीके से एजुकेशन और नए हॉस्पिटल बन रहे थे, नई सड़कें बन रही थी, एक अच्छा दौर भी था। पर जो उन्होंने उस वक्त बुच्चड़ खाने का एक नया कंसेप्ट कंसेप्ट आ गया, उसने एक बहुत बड़े आंदोलन को भी जन्म दिया। कुक का जो नामधारी सिख हैं उनकी, उन्होंने उसके विरोध में एक बुच्चड़ खाने में जो बंद गऊओं को छुड़ाने के लिए, उनकी हत्या पर रोक लगाने के लिए उन्होंने जो उस वक्त किया, उन बदले में उनकी शरेआम फांसी दी गई, जो मोन्यूमेंट आज भी नामधारी स्मारक के नाम से रामबाग में मौजूद है। रामबाग में उस वक्त डीसी की अदालत भी हुआ करती थी, जो बाद में नई बिल्डिंग में तब्दील हो गई। इस तरीके से देखें तो अंग्रेजों के दौर में नई सड़कें बनी, हॉस्पिटल बने, स्कूल बने और रेलवे स्टेशन और बहुत सारे ऐसे जो मोन्यूमेंट थे जो आज भी मौजूद हैं और वो उस दौरान ही अस्तित्व में आए।
बीसवीं सदी के शुरुआत में अमृतसर क्रांतिकारी गतिविधियों और स्वतंत्रता संग्राम का केंद्र बन गया। 13 अप्रैल सन 1919 में अमृतसर में एक भयानक घटना हुई, जिसने भारत का इतिहास बदल दिया। यह था जलियांवाला बाग नरसंहार।
सन अठारह सौ सत्तावन के करीब 50 साल तक, आगे वाले जो 50 साल थे, अमृतसर तकरीबन शांत था, बिल्कुल शांत। 1909 में मदन लाल ढींगरा जो अमृतसर के जंपल थे, सात समुद्र पार उन्होंने करजन वाली को गोली मारकर और जो पंजाबियों का उस वक्त जो जुल्म हो रहे थे उसका बदला लेकर एक नई एक लहर शुरू कर दी। उसके बाद उन्नीस सौ उन्नीस में जलियांवाला बाग का साका जो विश्व में शायद ही कोई हो जो उसके बारे में ना जानता हो किस तरीके से निर्दोष लोगों के ऊपर गोलीबारी की गई और 500 से ज़्यादा लोग मारे गए और हज़ारों जख्मी हो गए। जो जलियांवाला बाग नरसंहार था और ऐसी उस वक्त जो उसके बाद क्रॉलिंग ऑर्डर जनरल डायर ने जारी किया, इन सभी के चलते एक अमृतसर क्रांतिकारियों के लिए एक एक हब बन चुका था उस वक्त। क्यों हर हिंदू, मुस्लिम, सिख धर्म से उठकर एक सभी की एक ही जद्दोजहद थी कि अंग्रेजों से भारत को आज़ाद कराना है। उसी दौरान जो स्वराज आश्रम में अस्तित्व में आया, जहाँ भगत सिंह और बहुत सारे क्रांतिकारियों ने ट्रेनिंग ली, अमृतसर के चाटीविंड दरवाजे के पास था। उसके बाद जो जहाँ पर एक जो बहुत सारे और भी सेंटर जैसे बाबू कन्हैया लाल की कोठी थी, उसको वंदे मातरम हाल में तब्दील कर दिया गया। बहुत सारे ऐसी बाहरी आबादियों के घर थे जहाँ पर बम बनाए जा रहे थे अंग्रेजों से मुकाबला करने के लिए। मतलब अमृतसर पूरे उस वक्त शायद ही कोई ऐसा इलाका हो जहाँ पर अंग्रेजों के खिलाफ अंदरूनी तौर पर जंग शुरू ना हो चुकी हो। चाहे वो साहित्य के रूप में लोग साहित्य लिख रहे थे, बहुत सारी अखबारें जहाँ से प्रिंट हो रही थी, तकरीरें हो रही थी और सबसे बड़ी बात जो हिंदू मुस्लिम का जो अंतर था, अंग्रेज जो फूट डालो राज करो की नीति अपना रहे थे, वो उन उस दशक में बिल्कुल ख़त्म हो गई। और उसके बाद जो जितनी भी लहरें उठी जहाँ पर वो आज़ादी की ओर ही जो लेके देश को गई। उसके बाद बहुत सारी जहाँ पर अनगिनत लोगों की गिरफ्तारियाँ हुई और जो पार्टीशन का देखें उधम सिंह जैसे शहीद उधम सिंह है और मदन लाल ढींगरा, इनकी शहादतें शहादतों ने अमृतसरियों के अंदर एक नया जोश भरा, पूरे पंजाबियों के अंदर, पूरे हिंदुस्तानियों के अंदर एक नया जोश था इनके कारण जो उस वक्त आया। तो वो जोश के कारण जो अगले आने वाले सालों में आज़ादी जो हासिल हुई और देश के साथ ही देश का बंटवारा हो गया।
अंग्रेज़ों के शासन के बाद इस महाद्वीप में होने वाली निर्णायक घटनाओं के दौरान अमृतसर एक बार फिर सुर्खियों में आ गया और ये घटना थी सन 1947 में देश के बंटवारे की।
देश का बंटवारा हमेशा हम मान के चलते रहे कि पंजाब का बंटवारा हुआ और पंजाब में भी लाहौर और अमृतसर में सबसे ज़्यादा जो लोगों को तब्दील होना पड़ा, माइग्रेट होना पड़ा एक दोनों कंट्री में। और अमृतसर में क्योंकि उस वक्त अमृतसर में ज़्यादा आबादी मुसलमानों की थी और जहाँ से सबसे ज़्यादा कत्लो-गारत जो हुई वो अमृतसर और लाहौर में ही देखने को मिली। अमृतसर में जो पहली ट्रेन पाकिस्तान से जो पाकिस्तान बन चुका था नया मुल्क, जो पहली ट्रेन वहाँ पर बाई नंबर फाटक है जहाँ पर, वहाँ पर आई तो तकरीबन कटी हुई से थे सभी लोग, तकरीबन उसमें कोई भी जिंदा आदमी नहीं था। इससे पहले जो अमृतसर में कोई इतने बड़े लेवल पर इससे पहले कोई हत्याएँ नहीं हुई, पर उस एक एपिसोड ने तकरीबन जो चल रहा था उस वक्त लोगों के अंदर था कि लोग बड़े सही ढंग से जहाँ से मुसलमानों को वहाँ पर भेज रहे थे और लोग आ भी रहे थे। पर एक उस एक ट्रेन के कारण वहाँ से कत्लोगारत शुरू हो गई और तकरीबन उसके बाद अमृतसर में चारों ओर लाशों के ढेर और जगह जगह वो पाकिस्तान से आने वाले जो लोग आए थे उनके लिए शरणार्थी कैंप, उनके लिए लंगर का इंतज़ाम हो रहा था, कहीं उनके लिए जो जिनको चोटें लगी थी उनके उनकी इलाज चल रहा था, उनके जलाने के लिए जगह जगह मतलब हर शहर के एक नया चेहरा देखने को मिल रहा था। उन उन्हीं दिनों में पंडित नेहरू जहाँ पर आए थे तो एक रिपोर्ट है उस वक्त की कि उस वक्त तक इक्कीस हज़ार घर जो अमृतसर के जल चुके थे। और पंडित नेहरू ने कहा था जहाँ पर जब उन्होंने अमृतसर का दौरा किया, अगर मैं इस शहर में रहता तो शायद कभी का शहर छोड़कर भाग गया होता। मतलब हालात इतने वर्ष हो चुके थे, जो शहर इतनी तरक्की पर था, एजुकेशन के तौर पर ले लीजिए, चाहे वो मेडिकल सर्विसेज के ले लीजिए, व्यापार के तौर पर ले लीजिए, हर साहित्य में, हर क्षेत्र में अमृतसर बढ़ रहा था। पर वो पार्टीशन ने उन सभी पर एक रोक लगा दी और शहर एक रुक सा गया। तो उसके बाद जो पार्टीशन के बाद जो नुकसान अमृतसर को हुआ, वो आज भी लोग जो जो पाकिस्तान से माइग्रेट होकर जहाँ पर आए, जहाँ जिन लोगों ने अपने परिवार खोए, आज भी वो दर्द वो हर साल वो जब पंद्रह अगस्त पूरा देश आज़ादी मना रहा होता है, आज़ादी के जश्न मना रहा होता है, तो पंजाब और ख़ास करके अमृतसर के वो लोग आज भी उन चिंताओं में डूबे होते हैं। देश के बंटवारे के बाद क्योंकि सबसे बड़ी उस वक्त ये थी कि जो बाहर से लोग आ रहे थे उनको कैसे अमृतसर में बसाना है। उनके लंगर का इंतजाम था, उनके जो जो चोटें खाए हुए लोग थे उनको अस्पतालों में भर्ती कराया जा रहा था। जो डेड बॉडीज जहाँ आई थी उनको दफनाने का, उन्हें संस्कार करने का एक उस वक्त जो स्टार्टिंग पीरियड है पार्टीशन का, उसमें एक सबसे बड़ी जय जिम्मेवारी थी। पार्टीशन के बाद जो अमृतसर दो हिस्सों में बटा हुआ था, अंदरून शहर और बाहरी शहर। जो बाहरी इलाका था उस वक्त जो राय बहादुर, खान बहादुर या सरदार बहादुर के लोग थे, जो अंग्रेज थे जहाँ पर, अब दोनों इलाके इकट्ठे हो गए। कोई ऐसा नहीं रहेगा कि किसी कोई शहरी ब्रिटिश लाइन में नहीं जा सकता, जहाँ पर्टिकुलर वहाँ पर राय बहादुर या खान बहादुर या उच्च जो रईस लोग हैं वहीं रहेंगे। अमृतसर में सब कुछ कॉमन हो चुका था। उस दौरान अमृतसर में अब अमृतसर में क्योंकि लगातार तब्दीलियाँ गुरुकाल में टाइम पर जो तब्दीलियाँ आई, उसके बाद मिसरों के पीरियड में, रणजीत सिंह के पीरियड में, उसके बाद अंग्रेजों के जाने के बाद अब नए ढंग से तब्दीलियाँ आ रही थी। अमृतसर विशाल हो रहा था। बहुत सारे मोनुमेंट जो अंग्रेजों मुसलमानों के नामों पर थे, जो गलियाँ मोहल्ले थे, उनके नाम चेंज हो रहे थे। जो अंग्रेजों के नाम पे थे वो भी चेंज करने की एक रिवाज शुरू हो गई। बहुत सारे जो अंदर सिटी के अंदर भी जो मार्केटें थी वो भी चेंज हो रही थी धीरे धीरे करके।
जहाँ पर हाल गेट के अंदर बहुत सारे होटल थे, उनमें दूसरी दुकानें शुरू हो गई। जो खाली बिल्डिंग्स थी उनमें भी किसी में सिखलाई सेंटर, किसी में धार्मिक स्थान और किसी को रिहाइश के तौर पर इस्तेमाल किया जाए, किया जाने लगा। तो कुल मिला के देखें तो अमृतसर एक बार फिर बदल रहा था। पूरा मुहांदरा जो अमृतसर का बदल चुका था, पर अमृतसर के जो बाहरी हिस्सा था वो तकरीबन बहुत आगे तक बढ़ना शुरू हो गया, क्योंकि बाहर से बहुत पॉपुलेशन आ गई और लगातार अब जो पॉपुलेशन बढ़ने के कारण शहर भी बढ़ना शुरू हो गया।
अमृतसर शहर ने अपने इतिहास में कई उतार चढ़ाव देखे हैं, लेकिन इसके साथ कई दिलचस्प कहानियाँ जुड़ी हैं।
अमृतसर, जैसे मैंने शुरुआत में कहा था कि अमृतसर को जब भी लगता है कि अमृतसर एक स्टेबल हो चुका है, अब अमृतसर आगे बढ़ने वाला है, अमृतसर आगे बढ़ेगा और बहुत सारी नई पॉजिटिव चेंजेस आएंगी, उसी वक्त कोई ना कोई प्रॉब्लम आती रही। पर एक अच्छी बात है कि आज हम उस सबसे उभर चुके हैं और उस सबसे बाहर आ चुके हुए हैं। आज अमृतसर टोटली बदल चुका है। अमृतसर में तकरीबन रोज़ाना दो लाख लोगों को आना, जहाँ पर अगर वाघा बॉर्डर की गैलरी की बात करें तो पच्चीस हज़ार लोग कोरोना से पहले वहाँ पर रोज़ाना विजिट करते थे। बहुत सारे ऐसे मॉन्यूमेंट है, रामबाग की बिल्कुल चेंज हो चुका है, महाराज का समर पैलेस है जो, उसमें नए ढंग से उसका नवनिर्माण हो रहा है। एक जो हेरिटेज का हब बन चुका है अमृतसर। सबसे ज़्यादा अगर पंजाब की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो टूरिस्ट है वो अमृतसर में आ रहा है। तो और जहाँ पर खाना, जो हमारा खाना है, हमारा पहरावा है, खास करके अमृतसरी कुलचे की बात करें, जहाँ की लस्सी की बात करें, और बहुत सारी ऐसी जगहों में खाने वाली चीज़ें हैं, बहुत सारे ऐसे पहरावे हैं जो अमृतसर के आज पूरे वर्ल्ड में हर जगह पर उनकी प्रशंसा की जाती है और लोग उन, उसको अपना रहे हैं। आज मेरे को बीस साल हो गए अमृतसर के ऊपर काम करते हुए। अमृतसर के ऊपर मेरी जो पांच किताबें आ चुकी हैं, बीस साल से काम कर रहा हूँ। आज भी अमृतसर के बारे में और जानने की उत्सुकता रहती है, वो बताने की उत्सुकता रहती है कि लोगों को मे, मेरा यही एक है कि मैक्सिमम लोग अमृतसर के बारे में आए और अमृतसर के बारे में जानें, और जहाँ पर जो इसकी पॉजिटिव जो चीज़ें हैं, मैं चाहता हूँ कि वर्ल्ड के कोने कोने पर पहुँचनी चाहिए।
कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि लाखों लोगों को भारत के अतीत की कहानियों और पवित्रता से सम्मोहित करने वाला अमृतसर एक खास शहर है।